दोस्तों, जब से यूक्रेन और रसिया में जंग चल रही है, तब से दुनिया में ईंधन को लेकर चिंता बनी हुई है, जिसकी वजह से पूरी दुनिया में बहुत से अल्टरनेटिव को सर्च किया जा चुका है। अगर हम बात करें भारत की, तो भारत भी किसी से पीछे नहीं रहने वाला। भारत भी अपने आने वाले फ्यूचर में न्यू टेक्नोलॉजी पर काम कर रहा है। पेट्रोल और डीजल की बढ़ती कीमतों को लेकर भारत भी अब इलेक्ट्रिकल कॉमर्शियल व्हीकल को अपनाना शुरू कर रहा है, जिसके चलते हाल ही में CESL यानी Convergence Energy Services Limited की तरफ से एक गवर्नमेंट Tender इन्वाइट किया गया था, जहाँ पर भारत के अलग अलग राज्यों जैसे कोलकाता, दिल्ली, बेंगलोर, हैदराबाद और सूरत में लगभग 5450 इलेक्ट्रिकल बस ऑपरेट की जानी है। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को छोटा सा लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। दोस्तों, इस Tender में देश की नामी इलेक्ट्रिकल व्हीकल कंपनियों को इनवाइट किया गया था, जहां इन कंपनी की लिस्ट में शामिल Tata Motors को यह Tender पूरी तरीके से सौंप दिया गया है, जहां Tata Motors यहां पर सबसे लोएस्ट बजट के साथ उभर कर सामने आई है। इस Tender को Tata Motors लगभग 5000 करोड़ की लागत से पूर्ण स्वदेशी तरीके से इन बसों की मैन्युफैक्चरिंग भारत में करेगी, जहां पर इन इलेक्ट्रिकल बसों को नई FAME II योजना के तहत मेड इन इंडिया बनाया जाएगा। वहीं रिपोर्ट के मुताबिक माना जाए तो यहाँ पर दो टाइप की बसों का लोएस्ट प्राइस सेट किया हुआ है, जिसमें 12 मीटर वाली बसेस का लोएस्ट प्राइस 43.49 प्रति किलोमीटर तय किया गया है और 9 मीटर वाली बसेस का लोएस्ट प्राइस 39.21 प्रति किलोमीटर तय किया गया है। इन दोनों तरह की कीमतों में इलेक्ट्रिसिटी चार्जिंग में आने वाली कॉस्ट को भी ऐड किया हुआ है। स्टैंडर्ड में टोटल 5 कैटेगरी रहेंगी, जिसमें 12 मीटर की low floor AC buses and non AC buses और 12 मीटर की standard floor and non AC buses और 9 मीटर स्टैंडर्ड फ्लोर AC buses होंगी। जहां पर CESL की रिपोर्ट के मुताबिक बसों की 12 वर्षों में लगभग 4.71 बिलियन किलोमीटर चलने की उम्मीद है, जिससे 1.88 बिलियन लीटर जीवाश्म ईंधन की बचत होगी, जिसके परिणाम स्वरूप टेल पाइप उत्सर्जन से 3.31 मिलियन टन CO2 होगा, जो जलवायु परिवर्तन को कम करने की दिशा में एक बड़ा कदम है, जिसे क्लाइमेट को मेंटेन करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। रिपोर्ट के मुताबिक यह Tender केवल 12 वर्षों तक ही मान्य रहेगा, जिसमें प्रति बस 10 लाख किलोमीटर चलना सुनिश्चित किया गया है। Tata Motors की होने वाली इन इलेक्ट्रिकल बस की मैन्युफैक्चरिंग से काफ़ी ज़्यादा लोगों को रोजगार दिया जाएगा और Tata Motors की इस बड़ी सफलता के बाद देश और विदेश से और भी ज़्यादा बड़े Tender शायद मिलने लगेंगे। Tata Motors फ्यूचर में न्यू प्लांट लगाने की तैयारी भी कर रहा है। Tata Motors की इस बड़ी सफलता के बारे में आपकी क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। हम फिर मिलते हैं एक नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। जब तक अपने और अपने बड़ों का ख्याल रखिएगा।